मित्रों, आज हम लोग समकालीन काव्य परिदृश्य पर चर्चा के लिए यहाँ एक आयोजन का हिस्सा बने हैं और यह चर्चा मेरी काव्यकृति को केंद्र में रखकर, अर्थात रथ के धूल भरे पाँव के बहाने जो एक समवेत सभ्यता विमर्श है कविता का, उसको हम लोग विश्लेषित करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं इसके आयोजक देवेंद्र जोशी जी को धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ और जो लोग जुड़ चुके हैं उन सुधी मित्रों और मनीषियों तथा जो जुड़ेंगे उनको भी मैं साधुवाद ज्ञापित करता हूँ। और अब हम लोग सीधे सीधे विषय पर विमर्श के लिए प्रस्तुत हैं। मित्रों, मूलतः कविता एक व्यापक जनसमाज या श्रोता समाज या पाठक वर्ग के साथ एक व्यापक संवाद ही है कविता। कविता आत्मसत्य की लयाभिव्यक्ति है। मेरे लिए तो कविता असाध्य वीणा है जिसको पता नहीं कहाँ तक साध पाया हूँ, यह तो आप तय करेंगे। लेकिन मैं एक अपेक्षा कवि से करता हूँ, सर्जनात्मक आचरण की दीक्षा की। तो कवि से सर्जनात्मक आचरण की दीक्षा की मैं अपेक्षा करता हूँ, क्योंकि हम लिखते तो बहुत अच्छे लच्छेदार भाषा में हैं, किंतु हमारा जो नैतिक चरित्र है या समय के साथ जो नैतिक संपृक्ति है वो प्रश्नांकित होती है। तो <clears throat> सबसे कठिन यह है कि अपनी आत्मा की अदालत में खड़ा होकर स्वयं अपने बारे में न्यायाधीश की भूमिका का निर्वाह करना, यानी अपनी ही रचना के अंतःकरण को एक पाठकीय दृष्टि से देखना।
वैसे प्रोफेसर विद्यानिवास मिश्र जी ने कविता की रचना प्रक्रिया को निर्दिष्ट करते हुए दही के जमने की जो प्रक्रिया है, उससे तुलना की है कि जिस प्रकार दूध जब बहुत गर्म हो गया है, खौल गया है, औंटा गया है, उसी समय जामन डाल देंगे तो वो डूब जाएगा। और जब दूध एकदम ठंडा हो गया तब डालेंगे, तब भी दही नहीं जमेगी। थोड़ा थोड़ा गर्म होना चाहिए। जब हमारे भीतर संवेगों का उत्ताप होता है, हम उल्लास या विषाद के चरम शिखर पर होते हैं, उस समय शायद कविता हम नहीं लिख सकते। उनको जब हम पुनर्जीवित करते हैं, रिकाल करते हैं एक ऊष्म मन के साथ, तब कविता संभव हो पाती है। और विशेष रूप से नियंत्रित भाव संवेगों की बात करें, यानी यथार्थ में रहकर यथार्थ से एक रचनात्मक दूरी बना करके, टी एस इलियट ने जिसको ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव सिद्धांत का नाम दिया था, तब जाकर के कहीं अच्छी श्रेष्ठ कविता जिसमें गहरा काव्यानुशा काव्यानुशासन होता है, संभव होती है। तो आज मैं प्रस्तुत हूँ अपनी ही कविता को एक पाठक की नज़र से देखने के लिए। बड़ा कठिन होता है अपना खुद का ऑपरेशन। डॉक्टर अपने बच्चे का भी ऑपरेशन खुद नहीं कर पाता, किसी दूसरे से कराता है। लेकिन और यह बड़ी विडंबना है, आज मैं देखता हूँ आलोचक हैं, दूसरे की आलोचना करते हैं, धज्जियाँ उड़ाते हैं, अपनी आलोचना नहीं सह पाते। ये हमारा साहित्यिक परिदृश्य है। इन विसंगतियों पर भी हम बात करेंगे अपनी पुस्तक के बहाने। <clears throat> आज साहित्यिक शिविरबंदी का दौर है। साहित्य का अर्थ ही होता है सहित का भाव, सहित जुड़ना। लेकिन आज शिविर, साहित्यिक शिविरबंदी के दौर में इतने खेमे बन चुके हैं, इतनी खेमेबाजी और खेमेबंदी है कि एक का बहना दूसरे के घर नहीं जाता। जब हम लेखक ही आपस में नहीं जुड़ पाते तो हम फिर किस विश्व मानवता की बात करते हैं? विश्व मानवतावाद तो बहुत पीछे छूट जाता है। इसलिए कहीं न कहीं हमें गहराई से इस पर व्यापक विचार करने की जरूरत है कि हम सिर्फ अपना हित चाहते हैं या साहित्य का हित चाहते हैं, कविता का हित चाहते हैं। कविता का कैसे भला हो? सिर्फ हम अपने को स्थापित करना चाहते हैं या कविता को स्थापित करना चाहते हैं, साहित्य को संस्थापित करना चाहते हैं, यह भी हमें देखना होगा। <clears throat> अपनी पुस्तक पर आने से पहले मैं कई बिंदुओं पर विचार करना चाहता हूँ। सन 2000 में नामवर सिंह जी ने आलोचना का एक विशेष अंक, जो प्रवेशांक ही था, विशेषांक निकाला था, वो फांसीवादी संकट पर केंद्रित था।
अब देखिए आज परिदृश्य क्या है, चाहे ज्ञानोदय हो, वागर्थ हो, हंस हो, आलोचना हो, जो भी साहित्यिक पत्रिकाएँ हैं उन पर कम्युनिस्टों का कब्जा है। किस तरह फांसीवाद को देखते हैं आप? क्या फांसीवाद होता तो यह संभव होता? हाँ, सरकार ने पत्रकारों पर कुछ जुल्म ढाए हैं, लेकिन मुनव्वर राणा जैसे लोगों पर किए गए अत्याचार को आप उस कैटेगरी में नहीं देख सकते, क्योंकि वो आतंकवादियों की भाषा बोलते हैं। एक अच्छे स्तरीय साहित्यकार होते हुए भी, इसीलिए मैंने सर्जनात्मक आचरण की दीक्षा की बात कही कि हमारा चरित्र भी उत्तम होना चाहिए। लोग मांस मदिरा खाते हैं, मद्य मांस का सेवन करते हैं, मदिरा पाई हैं। मैं कहता हूं वह कविता जो शराब से निकलती हो, सोमरस पीने से निकलती हो, वह दो कौड़ी की है। कविता का नशा इतना बढ़ जाए, बड़ा हो जाए कि वो नशा शेष सारे नशों को आच्छादित कर ले, और अगर ऐसा नहीं है तो श्रेष्ठ कविता नहीं होती। केदारनाथ सिंह जी ने एक बड़ी अच्छी बात कही थी कि जब हम कलम की नोक पर पूरी परंपरा का बोझ संभाल कर लिखते हैं तब परात्पर कविता संभव होती है। लेकिन आज परंपरा और प्रगति आपस में लड़ रहे हैं, उनमें एक द्वंद्वात्मक संबंध होना चाहिए। द्वंद्व भी एक समास है, वो जोड़ता है, तोड़ता नहीं है। यानी प्रगति और परंपरा के बीच एक अंतःक्रिया होनी चाहिए, पौर्वात्य और पाश्चात्य साहित्य के बीच एक इंटरेक्शन होना चाहिए, प्राचीन और अर्वाचीन के बीच एक अभिक्रिया होनी चाहिए, वह नहीं होती। आज पश्चिम के भाव छायाओं, पश्चिम की कविताओं की भाव छायाओं के ग्रहण से ग्रस्त जो अनुवाद जीविता है, उससे हाइब्रिड या कलमी कविताएँ संभव हो रही हैं। मैंने कविता का खांटी देसी मुहावरा गढ़ा है। अपनी, अपना जो सांस्कृतिक चिंतन है उस जमीन पर मैंने अपनी कविता की पौध उगाई है। एक बात और, <clears throat> सपाट बयानी का जो आग्रह आया मसृण बिंबों की प्रतिक्रिया में, उसके प्रतिरोध में, उसने धीरे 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 कविता को कविताहीन बना दिया। कविता की भाषा सरल या कठिन नहीं, सहज होनी चाहिए। इस बात को लोग भूल गए। हालाँकि मैं संप्रेषणीयता से अधिक अभिव्यंजना को महत्व देता हूं, ये बात सही है, ये मेरी कविताएँ परावर्तित करती हैं, लेकिन <clears throat> कम से कम हमें यह देखना होगा कि जो मसृण बिंबधर्मी शब्द थे, जो कहें काव्यात्मक शब्द थे, उनको संग्रहालय की वस्तु मान लिया गया। और सच्चाई यह है कि आज के कवियों को उन शब्दों का अर्थबोध भी नहीं है।
उन शब्दों के बारे में सुना नहीं है और एकांगी कविताएँ लिखते हैं। हमें समग्र जीवन बोध का अध्वर्य होना चाहिए। जीवन में सत भी है, असत भी है, सब आना चाहिए। और भाई, कविता की ज्यामितीय संरचना में भूख या पेट को कितनी जगह घेरनी चाहिए? मार्क्सवाद कोई भी जो साहित्यकार है, सच्चा लेखक है, वह मार्क्सवाद का विरोधी नहीं हो सकता, आंशिक रूप में उसे स्वीकार करना ही होगा। लेकिन कविता की ज्यामितीय संरचना में भूख या पेट की अपनी सीमित जगह है। उसके अलावा जीवन में बहुत कुछ है, प्रेम भी है, सौंदर्य भी है, जिसको हमने अछूत मान लिया है। प्रेम को अछूत मान लिया प्रगतिशील कविता ने, तथाकथित प्रगतिशील कविता, जो आज यथास्थितिवाद का विरोध करते करते खुद यथास्थितिवादी हो गई है। उदय प्रकाश जी की एक कहानी हंस में बहुत पहले छपी थी, दो तीन किस्तों में, पीली छतरी वाली लड़की। मुझे लगता है कि आज बारिश बंद हो जाने के बाद भी हम पीली छतरी लगाए घूम रहे हैं। सामाजिक संरचना में व्यापक परिवर्तन के बाद भी हम उन्हीं पुराने जुमलों को दोहराए जा रहे हैं, उन्हीं दलित और स्त्री विमर्शों की बात कर रहे हैं, विमर्शों के ढांचे में सोचने के हम कायल हैं, जबकि आज व्यवस्था काफी बदल चुकी है। सवर्णों में भी काफी दलित हो गए हैं, इतने दलित हो गए हैं कि उन्हें आरक्षण की जरूरत पड़ने लगी। और दलितों में भी एक नव ब्राह्मणवाद या सवर्णवाद पनप चुका है। अब सवाल यह है कि मायावती, मुलायम या लालू के लड़के को आरक्षण क्यों दिया जाना चाहिए, क्रीमी लेयर को? क्या इन सब इन सब बातों पर बहस नहीं होनी चाहिए? और साहित्य संवेदना को पुरस्कृत करता है, संवेदनशीलता को आगे करता है। एक बकरों के लिए अभयारण्य शीर्षक कविता है हमारे संकलन में। इतने व्यापक पैमाने पर बकरों का या अन्य प्राणियों का संहार होता है, इसके खिलाफ कोई नहीं बोलता। अरे बकरों की तो छोड़ दो, <clears throat> कश्मीर से लाखों ब्राह्मण विस्थापित हुए, लाखों का तो नरसंहार हुआ, कई लाख विस्थापित हुए, किसी प्रगतिशील लेखक ने कलम नहीं उठाई, प्रतिरोध की आवाज, प्रतिरोध का स्वर नहीं उठा। ये सेलेक्टिव अप्रोच के लोग हैं, चयनित अप्रोच के लोग हैं। पॉलिटिकली करेक्ट रहने के लिए कहां बोलना है, कहां सयानी चुप्पी ओढ़ लेनी है, ये साहित्यकार का धर्म नहीं है। लेकिन ये इस हुनर में बड़े कुशाग्र हैं। निश्चित रूप से एक बात तो मैं स्वीकार करता हूं कि प्रायः परंपरावादी जो लेखक हैं उनसे मेधा के मामले में जो प्रगतिशील लेखक हैं वो ज़्यादा तेजस्वी हैं, कुछ अपवादों को अगर छोड़ दें, लेकिन वह अपनी मेधा का दुरुपयोग करते हैं और एकांगी ढंग की कविताएं लिखते हैं। कहीं न कहीं मुझे ये सारी बातें व्यथित करती हैं। और साथ ही निराला ने कभी छंदों के बंधन को तोड़ा था, कविता को मुक्ति की ओर अग्रसर किया था, मुक्तिदूत बनकर आए थे और मुक्त छंद की रचनाओं का प्रणयन किया था, लेकिन आज छंद मुक्त कविताएँ लिखी जा रही हैं। कभी छंद कविता का पर्याय था, आज छंद कविता का विलोम बन गया है। यानी एक बंधन से निकालकर अपेक्षाकृत दूसरे खतरनाक बंधन में हमने डाल दिया और इसने साहित्य में आरक्षण को जन्म दिया, साहित्य में आरक्षण को जन्म दिया। यानी जो लोग छंद में दो पंक्तियाँ कसे हुए छंद के कायदे से नहीं लिख सकते, उन्हें छूट मिल गई, सहूलियत मिल गई, आरक्षण मिल गया, वो भी कभी हो सकते हैं। गद्य की लाइनों को पद्य की तरह सजा करके लिख देते हैं, हो गए कवि। अरे भाई, कविता क्या है? कविता भाषा में आदमी होने की तमीज है। कविता यथार्थ के प्रति एक प्रौढ़ प्रतिक्रिया है, अगर कुंवर नारायण के शब्दों में कहूँ। धूमिल तो उसको तमीज की बात करते हैं। यानी जो सामाजिक संघर्ष से उपजे तनाव है, उनको अनुभव के किसी सुसंगत काव्य प्रारूप में विन्यस्त करने की कला आनी चाहिए। अगर हम काव्यार्थ को किंचित पारभासी बना करके उसे सरल सपाट निष्पत्ति में घटित होने से नहीं रोक पाते और बिंबों की संरचना के द्वारा अपनी नागरिक कविता को, की नागरिकता का शुल्क अदा नहीं कर पाते, तो फिर हम कविता क्यों लिख रहे हैं? निश्चित रूप से इन सारे प्रश्नों पर विचार करने की ज़रूरत है। हमारे जो क्लासिकल साहित्य हैं, कालिदास हैं, तुलसीदास जी हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, इनको जानबूझ करके इनका अवमूल्यन किया गया, इनको गिराया गया। जबकि होना यह चाहिए कि जो क्लासिकल साहित्य है हमारा, ये क्लासिक्स हैं, इनके जो प्रासंगिक तत्व हैं उन्हें लेकर के हमें एक आधुनिक विन्यास देना चाहिए, नए शिल्प में नए संदर्भन कौशल के साथ उनकी मेधा का उपयोग करना चाहिए और उसी स्तर में जाकर के लिखना चाहिए। आज ज़्यादातर 90 परसेंट कविताएँ कूड़ा हैं। कभी नामवर जी ने सुमित्रानंदन पंत की कविताओं को कूड़ा कह दिया था, चौथाई अंश कूड़ा कह दिया था। खैर वो वो <clears throat> समर्थ हैं, कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन ये ये साहित्य की राजनीति है।
मैंने भी राजनीति को टच किया है, विषय के रूप में, प्रतिपाद्य के रूप में ग्रहण किया है, लेकिन कोशिश की है कि राजनीति को अराजनैतिक ढंग से व्यक्त करूँ। साहित्य की राजनीति के बरक्स यह ज़्यादा काम में है। वैसे विद्यानिवास मिश्र जी कहते थे कि सीधे सीधे राजनीति कविता का विषय नहीं हो सकती, राजनीति, राजनैतिक विडंबनाएँ कविता का विषय हो सकती हैं। लेकिन मैंने तो सीधे सीधे राजनीति को लिया है। ये इसीलिए 20-25 कविताओं में, इस संग्रह की कविताओं में काव्यात्मकता क्षरित हुई है। ज्ञानेंद्र पद के अनुसार अगर कहें तो कुछ पत्रकारी प्रवृत्ति आ गई है, यानी तत्काल प्रतिक्रिया देना देश काल से संबंधित जो घटनाएँ परिघटनाएँ हो रही हैं उन परिघटनाओं पर। तो चंद्रेश्वर जी और माया मृग कह रहे थे कि संग्रह से आप कुछ कविताएँ निकाल दीजिए, 25-30 कविताएँ कम कर दीजिए। मैं उनसे सहमत हूं। ये कुछ कविताएं हैं जिनमें काव्यात्मक, काव्यात्मकता का जो आशय है वो कम हो गया है, लेकिन कोशिश मेरी यह रही है कि अभिव्यंजना यानी जो कलात्मक तत्व है वह भी कविता में आए, क्योंकि कविता अंततः एक कला है जो जीवन को संबोधित है, वह संवेदनात्मक सत्याग्रह है। कविता भावों का साधारणीकरण है, उदारीकरण नहीं जो आज देखने को मिलता है। राजेश जोशी ने एक कविता लिखी थी जिसमें वो कहते हैं कि कविता की दो पंक्तियों के बीच की खाली जगह में कवि की अदृश्य परछाई अक्सर घूमती रहती है। अर्थात कवि उस खालीपन को अनेक अर्थ संदर्भों से भरता रहता है। लेकिन आज मैं देखता हूं कि इन दो पंक्तियों के बीच की खाली जगह कुछ ज्यादा ही बढ़ती जा रही है और गद्य ब्रांड सिंथेटिक कविताएं लिखी जा रही हैं। एक कारण और है, आज पत्रिकाओं में रचना के कद को कम, रचनाकार के कद को अधिक महत्व दिया जाता है। और चूंकि कम्युनिस्ट लेखकों का कब्जा है, इसलिए जो नए लेखक आते हैं वह उसी फॉर्म में, उसी भावबोध के साथ कविताएं लिखने के लिए बाध्य होते हैं, अन्यथा वो छप नहीं पाएंगे, तो उस ग्रुपबाजी के वो शिकार होते हैं। यानी मेधा को नष्ट करने का एक उपक्रम है, एक दुरभिसंधि है। तो कहीं न कहीं हमें इन सारे प्रश्नों पर भी सोचना होगा, गंभीरता से सोचना होगा।
आज गद्य ब्रांड सिंथेटिक कविताओं और मंचीय भणैती प्रहसन के बीचों बीच सुनहली रेखा खींच देने वाले गीतकारों को हम कब तक हाशिए पर रखेंगे? नवगीत को जानबूझकर उपेक्षित किया गया और इसका कारण शायद यही है कि श्रेष्ठता का जब तक अवमूल्यन नहीं किया जाएगा, गुणों को जब तक दोषों के रूप में व्याख्यायित नहीं किया जाएगा, तब तक खोटे सिक्के खरे खरे सिक्कों को अपदस्थ कैसे करेंगे? कविता पर आज कवियों का वर्चस्व है और निश्चित रूप से यह एक व्यापक चिंता का विषय है। और मैंने अपनी कविताओं में कोशिश की है इस, इसके परिहार की, इस प्रवृत्ति के परिहार की। कविता के किसान आज आत्महत्या कर रहे हैं और कविता के व्यापारी मल्टी कॉम्प्लेक्सेज में सेज पर सो रहे हैं। यह स्थिति कैसी है? विमर्शवाद, दलित विमर्श, स्त्री विमर्श, जाने कितने विमर्श आ गए। इससे मुझे एलर्जी है। हालाँकि इसी की प्रतिक्रिया में मैंने कहीं न कहीं अपने काव्य संकलन में सवर्ण विमर्श को पुरस्कृत करने की कोशिश की है, जो एक गलत रास्ता है। मैं अपने जीवन में, व्यवहार में, आचरण में दलितों का प्रबल पक्षधर हूँ और उनकी हर प्रकार से आर्थिक भी मदद करता आया हूँ, करता हूँ। लेकिन दलितवाद का मैं प्रबल विरोधी हूँ, धुर विरोधी हूँ, दलितवाद का कट्टर विरोधी हूँ। और इस संकलन में इस भावबोध को उसके मूल लक्ष्य पर बेचती हुई कविताएँ भी हैं। वैसे डॉक्टर सुखदेव सिंह जी को लगा था कि मेरी कविताओं में भावुकता का आस्फालन अधिक है, समय का अर्थ कम, जिंदगी की दार्शनिक विडंबनाएँ अधिक हैं, जमाने की कम। लेकिन इस संकलन में उस, उसकी क्षतिपूर्ति करने का, उस कमी को पूरा करने का हमने प्रयास किया है। आलोचनाओं को लेकर तो डॉक्टर प्रभाकर श्रोत्री जी कहा करते थे कि बड़ा तेजस्वी लेखन है आपका। प्रोफेसर विद्यानिवास मिश्र जी ने एक भावुक पथान्वेषी के रूप में रेखांकित किया था और शायद मैं आज भी पथान्वेषी ही हूँ, मंजिल नहीं मिली है। अभी मैं अपनी शैली को पाने का प्रयास कर रहा हूँ, यह यथार्थ है।
कविता एक कला है जो जीवन को संबोधित है। उसकी कलात्मकता जब क्षरित होती है, जो एक संयम है, भावात्मक संयम, वह जब आहत होता है तो कविता को भी आघात पहुँचता है। और इन सब चीज़ों पर हमें विचार करते हुए धीरे धीरे अपने पुस्तक की तरफ़ आना पड़ेगा। यद्यपि रथ के धूल भरे पाँव इस काव्य संकलन की दसियों आलोचकों ने समीक्षा की है, लिखी है, उनमें से कुछ पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित भी हो गई हैं। Doctor Ved Prakash Amitabh ji, doctor Hare Ram Pathak ji, doctor Rajendra Singhvi ji, doctor Virendra Parmar ji, Kedar Dubey ji, Kamal Manav ji, Nilotpal Ramesh ji और नीरज मिश्र आदि अनेक आलोचकों ने इस काव्यकृति की समीक्षा की है। अब <clears throat> मैं धीरे धीरे संकलन की तरफ़ आ रहा हूँ। इसमें कुछ कविताएँ हैं जो मेरी दृष्टि में उल्लेख्य हैं। कुछ कविताओं में अखबारों के पिछले पाँवों में लगी धूल भी हो सकती है। लेकिन मानवीय अनुभव की देश कालबद्धता के साथ ही उसमें समय के साथ एक नैतिक संपृक्ति भी है। सभ्यता समीक्षा भी कविता का एक प्रच्छन्न उद्देश्य है और समय के तेज भागते पहियों की लय में गीत खोजना एक कठिन चुनौती भी है। तो समय की उड़ती धूल से आँखों को आंचने की एक विनम्र कोशिश हमने की है। यह अलग बात है कि मिथकीय संदर्भ चेतना से अनुप्राणित मेरी कविताओं में संदर्भ बहुलता और सामासिक पदावली आपको देखने को मिलेगी, संस्कृतनिष्ठ और समासनिष्ठ भाषा देखने को मिलेगी। वेद गद्य और पद्य की समन्वित शैली में अलिखित हैं। वेद की तरह ही मेरी कविता भी गद्य और पद्य के कूलों के बीच ही प्रवाहमान है। आप चाहे उसे गद्य काव्य या और भी कुछ नाम दे सकते हैं।
तो कोशिश यह है कि चाट मार का यथार्थ के बजाय रचनात्मक यथार्थ का अभिनिवेश किया जाए इस संकलन में। और दलित आँखों की लालिमा का संक्रमण बस्ती को बीमार न बना दे, इसलिए ललित की सृष्टि करना बहुत आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है। अज्ञेय जी ने उद्धृत किया था कि भावना प्रधान कविता छोटी ही होनी होनी चाहिए या हो सकती है, क्योंकि उसमें तार्किक अन्विति, संगति और तीव्रता के निर्वाह की दृष्टि से लंबी होने पर भावों का पैराफ्रेज होने लगता है। लेकिन मेरे इस संकलन में कई प्रलंबित रचनाएँ हैं। कहीं यह संध्या की लंबी परछाई मेरे अवसान का सूचक तो नहीं। वैसे इस संकलन में मोदी जी के प्रति शुरू में आस्था भी दिखती है, जो बाद में लगातार क्षीण होती गई, तादाद में टूटता गया है। लेकिन विंडो 2014 का अपना ऐतिहासिक संदर्भ है जो इस संकलन में आया है। किंतु आज कविता प्रास के रजत पास से मुक्त हो चुकी है, ये नामवर जी स्वीकार करते हैं, लेकिन मैंने इस मुहावरे को अतिक्रमित किया है और कालांकित में कालातीत सत्य का अन्वेषण मेरी कविता का ध्रुवक है। मैं <clears throat> दो चार कविताओं को उद्धृत करना चाहूँगा और कोशिश करेंगे कि हम लोग राष्ट्रगीत को विश्व नागरिक बनकर के गाएँ। आज अत्याचार का संस्थानीकरण हुआ है और सहस्र शीर्षा सर्वव्यापी भ्रष्टाचार को सामाजिक मान्यता और राजनैतिक वैधता प्राप्त हो गई है। लेकिन कविता तो मूलतः जीवन की आलोचना है और हम स्वयं का सर्वश्रेष्ठ संस्करण कैसे बने, यह सुझाती है कविता। तो मानवीय ताप की उपस्थिति से संस्फूर्त होनी चाहिए कविता। लेकिन जयप्रकाश ने एक बहुत अच्छी बात कही है कि नृकेंद्रिक संसार के उत्कर्ष का समय है यह, किंतु विडंबना यह है कि समय को रचने वाली शक्तियाँ नृघातक रूप धर चुकी हैं, यानी मनुष्यता का संहार निरंतर हो रहा है, पर्यावरण का संहार भी हो रहा है। पर्यावरण के संहार से संबंधित भी कविताएँ मैंने लिखी हुई हैं। तो आज का समय दुस्वप्न की फैंटेसी की सीमाओं को पार कर गया समय है, समय है जहाँ नई इमारतों की चमक दमक में, नई इमारतों की चमक दमक में उजड़ने की दास्तान छिपी है और नगाड़ों नगाड़ों की आवाज़ों के नीचे छिपी हैं रुलाइयाँ और सिसकियाँ दबी हुई हैं।
तो यह मेरा जो संग्रह है वो क्लास और मास की जो पोएट्री है, कविता है, उसके बीच एक समास या हाइफन चिन्ह का, हाइफन या समास चिन्ह का काम करता है। हम अतीत नहीं बल्कि वर्तमान के खंडहरों से अपनी कविता उठाते हैं। वैसे आज की कविता इमोशनल कम रैशनल ज़्यादा है और वह मनुष्य को एक ऑर्गेनिक प्राणी के रूप में खोजना चाहती है। इस ऑर्गेनिक प्राणी को मैंने भी खोजा है। जो पहली कविता है नरमेध, नौ पृष्ठ की लंबी कविता है, जिस पर आदरणीय ज्ञानेंद्रपद जी ने दो ढाई पृष्ठों की एक टिप्पणी भी लिखी है, जो भूमिका के रूप में विन्यस्त है यहाँ। वह नरमेध हमारे जीवन अनुभवों का सारांश है। नौ साल हमने प्राइवेट डिग्री कॉलेज में पढ़ाया, राम रहीम महाविद्यालय। उस नौ साल के जो अनुभव का आशय है उसे नौ पृष्ठों में मैंने आलेखित किया है। जो स्ववित्त पोषी विद्यालय होते हैं, वित्तविहीन विद्यालय होते हैं, निजी विद्यालय होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा यंत्रणा झेलनी पड़ती है शिक्षक और कर्मचारियों को। और इस बीच अभी अप्रूवल की समस्या चल रही थी, तब तक शिक्षा सचिव का एक लेटर आ गया और उसने हमारी मनोदशा पर एक आघात किया था। मुझे लिखना पड़ा हमारी निराकारता पर, हमारी निराकारता पर, हम टीचर थे ही नहीं। ये अलग बात है कि हम उन बच्चों के बाप थे, उन छात्रों के स्टूडेंट्स के को पैदा करने वाले थे जो फर्स्ट क्लास पास होते थे, डिस्टिंक्शन पाते थे। हमारी कलम से उन्हें सर्टिफिकेट मिलता था, लेकिन हम मान्यता प्राप्त नहीं थे। हमारी निराकारता पर माया का पर्दा डालने वाले शिक्षा सचिव ने चलाया है शब्द भेदी बाण। न जाने माता पिता की कांवड़ ढोने वाले, न जाने कितने श्रवणों को आहत करने के लिए वह फरमान आता है। और उसके बाद जो भाव संवेदनाएं पैदा होती हैं उनको मैंने शब्दों में बांधने का प्रयास किया। उसके दो तीन अंश आपसे साझा करना चाहूँगा। <clears throat> उसमें राज्य सरकार से लेकर के शिक्षक संघ और प्रबंध तंत्र सब पर प्रहार है। प्रबंधक को मैंने किस रूप में देखा, जो निजी विद्यालयों के सर, <clears throat> प्राइवेट विद्यालयों के जो प्रबंधक होते हैं, ये जीवन का नहीं मृत्यु का बीमा कराते हैं। ये जीवन का नहीं मृत्यु का बीमा कराते हैं, हमें किश्त दर किश्त ले जाते हैं। ये जिसकी पीठ ठोकते हैं उसके रीढ़ की हड्डी गायब हो जाती है। ये धूमिल की कविता है। ये जिसे सूंघते हैं उसकी चेतना सदा के लिए सो जाती है। ये हर जगह षड्यंत्र सूंघते हैं। ये जूते की तरह रोज शिक्षक बदलते हैं, हमारे कंधों पर पैर रखकर चलते हैं। हम तो ठेले वाले और खोमचे वाले को भी प्रणाम करते चलते हैं, क्या पता कल वह हमारे महाविद्यालय का मैनेजर हो जाए। ये विडंबना है। शिक्षित पर अशिक्षित का शासन, ये हमारे लोकतंत्र की विडंबना है, जिसको मैं मूर्ख तंत्र का महात्म्य कहता हूं। जहां एक व्यक्ति एक वोट के सिद्धांत ने एक आईएएस अधिकारी के वोट की कीमत उतनी ही रखी है जितना एक अधपागल घसगढ़ा हलवा जिसके दिमाग में यह धारणा भी नहीं कि सरकार क्या होती है, हमारे लिए कौन सा नेता उपयुक्त होगा, जाति बिरादरी आदि के आधार पर वो वोट दे आता है। तो इस <clears throat> विडंबना को मैंने रेखांकित किया है और मैंने लिखा है कि यमलोक की सेवाओं में यानी स्वर्ग में हमें आरक्षण प्राप्त है। मान लो हम स्वर्ग के अभ्यर्थियों को स्वर्ग मिल भी जाए तो क्या वहां उर्वशी हमें गले लगाएगी जब पॉकेट में अठन्नी भी नहीं पाएगी, या किसी हर्षद मेहता के साथ भाग जाएगी? सूक्ष्म शरीर की शेष हड्डियों की नीलामी कराएगी। स्वर्ग में भी तो हमें वित्त विहीन मान्यता ही मिलेगी। तुम किस दलित साहित्य के पिंगल शास्त्र में ढूंढते हो नायक और नायिका भेद? करो हमारा नक्शिक वर्णन। हम तीस वर्ष के बूढ़े हो गए, गरीबी की आंच में पक गए हमारे बाल। विषाद हमारा स्थायी भाव है और उल्लास संचारी भाव। क्या हमें भी कंचन मृग लंका तक भटकाएगा? हे देवताओं, क्यों पत्थर हो गए हो हमारे लिए? नित नए भोग तो चढ़ते ही हैं तुम्हारे लिए। जहां पनाह आप तो पुष्पक विमान पर चलते हैं, शरीर पर अंगराग और कस्तूरी मलते हैं, पर हम तो अपने भस्म से छात्रों की नजर झाड़ते हैं। रोज अपने जीवन ग्रंथ का एक पन्ना फाड़ते हैं, पूरा करते हैं एक महाकाव्य। हम संस्था के अंडे को मुर्गी सा सेते हैं, किंतु जब उसमें पंख आते हैं तो हमारी पकड़ से बहुत दूर निकल जाती है। हम संस्था के खिलने वाले फूल के लिए खाद बन जाते हैं, किंतु उसके फूल सेज बन जाते हैं प्रबंधक के साले सालियों के लिए।
जब संस्था को मान्यता, वित्तीय मान्यता मिलती है, एड या ग्रांट मिलता है तो रजिस्टर बदल दिया जाता है और प्रबंधक के रिश्तेदार नातेदारों के नाम उसमें आ जाते हैं। ये विडंबना है। इसलिए बादलों की चादर ओढ़कर वो सोने वाले वो चाँद, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है। अंत में कविता को उपसंहार करते हुए इस बीमार व्यवस्था को मैंने प्रश्नांकित किया है। बहुत सारी कविताएँ हैं, गीत हैं, रोशनी की सांवली सच्चाइयाँ। पता पूछता हूँ, आतंकवाद पर केंद्रित कविता है, किंतु अभियोग जो निर्भया कांड पर केंद्रित है और आज आए दिन रोज किसी न किसी निर्भया के साथ व्यभिचार होता रहता है, उससे आहत और व्यथित होकर एक छंदोबद्ध कविता मैंने लिखी थी। उड़ गई जल बिहक सी वह देश का जो भाल छूकर, देखते हम रह गए वातायनों से मूक होकर, व्योम गंगा की अलक्षित वीचियों में त्राण फिर फिर, भीड़ का निर्माण फिर फिर। भेड़िए अब घूमते हैं कुहासे के इस शहर में, मत कुलाचे भर मृगी इस रात के पिछले प्रहर में। बाघ संरक्षण दिवस का, बाघ संरक्षण दिवस का आखिरी अभियान फिर फिर, भीड़ का निर्माण फिर फिर। यहाँ बाघों को संरक्षित किया जाता है। मुलायम सिंह कह देते हैं कि लड़के बच्चे हैं, गलती हो जाती है। वहाँ मानवाधिकार आ जाता है, आतंकवादियों के लिए मानवाधिकार आ जाता है, मिलिट्री के लिए कोई मानवाधिकार नहीं। जो पीड़ित आहत बालिकाएँ हैं उनके लिए कोई मानवाधिकार नहीं। ये साण सरकारें ऐसा ही करती हैं। मैंने लिखा है कि ये जो अभियुक्त हैं पांचों, जिन्होंने नोच डाला उस सोन चिरैया के पंख, पाँच जोड़ी साण सिंहों पर टंगी उस बालिका को, बहुवचन में बदलती उस श्रृंगपुर की तालिका को। सिंह, सिंगापुर, बहुवचन में बदलती उस श्रृंगपुर की तालिका को मानचित्रों में परखता नपुंसक आह्वान फिर फिर हैं अशोकी वाटिकाएँ, अर्थ पर हैरान फिर फिर, जहाँ संजय कर रहे हों युद्ध का आख्यान फिर फिर, भीड़ का निर्माण फिर फिर। कुछ कविताएँ जब संवेग प्रबल होते हैं तो कविता छंदोबद्ध हो जाती है, लेकिन कुछ कविताएँ दार्शनिक भावबोध की जमीन पर भी लिखी गई हैं। आत्मसंवाद, मन की छवियाँ, मन के स्वरूप को विश्लेषित करने का हमने प्रयास किया है और उसे ब्रह्मा का रूपक दिया है, हिरण्यगर्भ का रूपक दिया है।
कुछ कविता की पंक्तियाँ हैं, मैं त्रिशंकु की तरह ठहरना नहीं जानता, गति में तो मैं नारद का भी जनक हूँ। चंचलम ही मनो कृष्ण प्रमाथि बलवदृढ़ मन बड़ा चंचल है, मैं त्रिशंकु की तरह ठहरना नहीं जानता, गति में तो मैं नारद का भी जनक हूँ। मैं विचारों का संसार प्रतिपल रचता रहता हूँ, रावण और कुंभकर्ण की रचना मैं ही करता हूँ और उनसे संत्रस्त भी होता हूँ, खासकर तब जब उनके सवा लाख नाती हो जाते हैं, परंतु रचना मेरा स्वभाव है। अतीत को इकट्ठा करते करते मैं बूढ़ा हो चला हूँ। ब्रह्मा का बिंब अक्सर ऐसे ही दिखाया जाता है बूढ़े के रूप में। मन अतीत की स्मृतियों का संपुंज है। अतीत को इकट्ठा करते करते मैं बूढ़ा हो चला हूँ ताकि स्वर्ग का यौवन प्राप्त कर सकूँ। हमारी आकांक्षाएँ स्वप्नजीवी होती हैं, भविष्योन्मुख होती हैं। जीवन कथा की परोक्ष प्रस्तावना मैं ही हूँ। बुद्ध भी कहते हैं कि मन ही पुनर्जन्म का कारण होता है। मनोपुब्बंगमा धम्मा मनोसेठा मनोमया। मन ही गर्भ धारण करता है। तो जीवन कथा की परोक्ष प्रस्तावना मैं ही हूँ, जो बिना उपसंहार के ही समाप्त हो जाती है। मन अमन की अवस्था को पहुँच जाए, निर्विकल्प समाधि की अवस्था को पहुँच जाए तो फिर पुनर्जन्म नहीं होता। तो इस प्रकार से अलग अलग ज़मीन तोड़ने की हमने कोशिश की है। एक प्यारा सा गीत आपके सम्मुख में प्रस्तुत करना चाहूँगा, वसंत गीत। तात आज मन में प्रमोद है, तात आज मन में प्रमोद है, प्रकृति पुरुष का पावन परिणय, उर अनंग का आंगिक अभिनय, पवन गंधवाही दे फेरा, डाल दिया वसंत ने डेरा, रस बरसाते सुमन ही नहीं, प्रेम भरे नभ में पयोद हैं, तात आज मन में प्रमोद है। आज उल्लसित क्षिति का कण कण नक्षत्रों में है आमंत्रण, आज उल्लसित क्षिति का कण कण नक्षत्रों में है आमंत्रण, फूल कर रहे मधु का अर्पण, रूप बन गया मन का दर्पण। फूल कर रहे मधु का अर्पण, रूप बन गया मन का दर्पण। मंगल कलश उदित अंबर में सूरज, मंगल कलश उदित अंबर में जग सिंदूरी किरण गोद है, जग सिंदूरी किरण गोद है, तात आज मन में प्रमोद है। रात हिमानी दिन भी गलता, उर्मे प्रणय दीप है जलता, जीवन की ऊष्मा से गर्भित सूखे काट सजोता हूँ नित, बाहर शहनाई बजती है भीतर भी मन का सरोद है, तात आज मन में प्रमोद है। तो गीत के शिल्प को भी आजमाने की कोशिश की है, लेकिन मेरी दृष्टि में जो मेरी श्रेष्ठतम कविताएँ हैं उनमें कालिदास को संबोधित सिर्फ पिकनिक मनाने आते हैं एक कविता है।
जो इतिहास के आईने में मैंने आधुनिक युग की प्रवृत्तियों को परखने का प्रयास किया है। कालिदास जो क्लासिकल साहित्य के प्रतिमान हैं, कहाँ चली गई वो प्राणायामी कविताएँ? है? यह प्रश्न मैंने किया है कि वो कालिदास कहाँ गए, कहाँ गई वो बड़ी सांस की प्राणायामी कविताएँ, सृजन का वह स्वर्णयुग, जब तुमने मोर पंखी कलम से भोजपत्र पर नहीं हृत पत्र पर लिखी थी कविताएँ। तुम अगले युगों में कस्तूरी मृगसा गंध यात्रा करते हुए पहुँचे हो हम तक, बिना इंटरनेट के हुआ है तुम्हारा लोकार्पण। जब रस आखेटक आदिम किरात मन नहीं कर सका ग्रीवा भंगा विराम स्निग्ध स्वर्ण मृग का आखेट, तब उसके दृष्टि सर से आविद्ध हुई थी विश्वोत्तीर्ण सुंदरी रम्यांगना शकुंतला, हुआ था मृगनयनी का आखेट, जिसके भीतर का उमड़ता हुआ अंत सौंदर्य शरीर की सतह तक छलक आया था, जिसके मदिर नेत्रों की पुकार से, जिसके अंतस्थल के रस से सिंच गया था तुम्हारा कंठ, जिसकी देहयष्ट की आभा परावर्तित होती है आज भी विश्वांख में, उसके नेह की निशानी प्रणय चिन्ह को कौन सी मछली निकल गई, काल की कौन सी मछली निकल गई। आज कविताओं में प्रेम प्रकृति अनुपस्थित है। अब तो धीरे धीरे लोग आने लगे हैं इस तरफ। तो इस तरह से लंबी कविता है यह भी, और यह कविता चलती है आज के परिदृश्य की विसंगतियों, संगति और विसंगतियों को रेखांकित करते हुए। अंत में बहुत सरल शिल्प में मैंने इसका उपसंहार किया है कि ओ उपमा सम्राट, हमारी कानी उंगली कट गई, कनिष्ठिका पर अधिष्ठित करने वाले अब तुम्हें अंगूठा दिखाते हैं। कालिदास को कौन पूछता है शेक्सपियर के आगे? अब तो इंग्लिश भाषा नहीं, इंग्लिश मीडियम हो गई। कनिष्ठिका पर अधिष्ठित करने वाले अब तुम्हें अंगूठा दिखाते हैं, शेक्सपियर को ओढ़ते बिछाते हैं, और तुम्हारे तपोवन में वे सिर्फ पिकनिक मनाने आते हैं। तुम्हारे तपोवन में वे सिर्फ पिकनिक मनाने आते हैं। तो <clears throat> इस प्रकार एक कविता है अस्तित्व की प्रज्ञा। अस्तित्व की प्रज्ञा, जिसको ईश्वर का नाम भी आप चाहें तो दे सकते हैं। विज्ञान और अध्यात्म में एक संबंध तलाशने की एक विनम्र कोशिश है दार्शनिक शिल्प में। यह कविता लिखी गई है। सूरज के संलयन प्रसंग में हजारों मील ऊंची उठती लपटों को कौन निर्दिष्ट करता है?
वह कौन सा अभिकेंद्र बल है जो ग्रहों की गतिशीलता में जीवन को स्थिर करता है? हमारे भीतर के गुरुत्वाकर्षण को धरती और चाँद पर आरोपित करता हुआ वह कौन है जो ब्रह्मांडों को बनाता बिगाड़ता हुआ भी दोनों हाथों से थामे हुए है? आकाश गंगाओं से फूटते सृष्टि के नाभि कमल का उत्फुल्ल सौंदर्य अंततः किस ब्लैक होल में समा जाता है? जीवन का उद्गम कहाँ है? क्या है मृत्यु और जीवन के बीच का अंतराल? वह कौन है जो समय को दिन और रात में बांटता है? उस घड़ी की सुई कहाँ है? वह सुपर कंप्यूटर कहाँ है जिसकी स्मृति में दबे पड़े हैं मनवंतरों के इतिहास जीवाश्म बनकर? वह सुपर कंप्यूटर कहाँ है जिसकी स्मृति में दबे पड़े हैं मनवंतरों के इतिहास जीवाश्म बनकर? वह सुपर कंप्यूटर जिसको हम विराट भूमा ईश्वर या और भी कुछ नाम दे सकते हैं, ब्रह्म कह सकते हैं। वह कौन सा विश्वगुरु है जो इलेक्ट्रॉन से लेकर धरती तक को अपनी कक्षा में अनुशासित करता है? उसकी धुरी कहीं आकाश में है। वह कौन सी शक्ति है जो भूगर्भ प्लेटों को खिसकाती रहती है, मनुष्य के छोटे हाथों में मीलों लंबी ट्रेनों और विराट जलपोतों को थामे हुए? वह कौन है जो हमारी अदृश्य यात्राओं का साक्षी है? उस ऊर्जा का नाम क्या है जो बल में रोशनी बनकर चमकती है और अंधी आँखों में अदर्शन की शक्ति? उस पावर हाउस का नाम क्या है? परमाणु में विराट को ध्वस्त करने की वह कौन सी शक्ति है जो भूगर्भ प्लेटों को खिसकाती रहती है? इस तरह से यह कविता जब हम अमेरिका में बैठे किसी मित्र से फोन पर कोई गोपनीय बात कर रहे होते हैं तो उसके नेपथ्य में वे कौन से कान हैं जो हमारी ध्वनि तरंगों को पकड़ते हैं? अर्थात विज्ञान में भी उसी परमात्मा, उसी ब्रह्म की ऊर्जा सन्निहित है। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में कहा है कि रावण में भी राम की ही शक्ति अंतर्निहित है, रावण में भी राम की ही ऊर्जा प्रवाहित हो रही है। जाके बल लवलेस्ते जीते हो चराचर झारी, तास दूत में ना जाकरी हरि आने हो प्रिय नारी। ये अद्वैतवादी दर्शन है। तो इस तरह से बहुत सारी कविताएँ, किसान का प्रतिवेदन, आज किसान उग्र आंदोलन कर रहे हैं, बल्कि संयमित आंदोलन कहें। चार पृष्ठ की एक प्रलंबित कविता, शायद पीड़ा की परछाई कुछ लंबी थी, इसलिए किसानों की पीड़ा को किसान का प्रतिवेदन शीर्षक कविता से हमने आकलित करने की कोशिश की है। और यह उम्मीद की है कि यदि किसान की मांगे मान ली गई, उनका उद्धार हुआ, उधार नहीं, तो भारतीय किसान आपके बीज दान को सौ गुना करके लौटा देगा। ये किसान मिट्टी की सर्जनात्मकता को समझता है कि एक दाना कैसे गेहूँ की बालियों में सौ दानों में प्रस्फुटित हो जाता है। लेकिन सरकार इस बात को नहीं समझती। कृषि प्रधान देश यह हुआ करता था, लेकिन इस देश का प्रधान सेवक यह बात समझने को तैयार नहीं, जो कारपोरेट जगत का हितैषी है। अब तो जितने बिल पास होते हैं, जितने जितने संविधान संशोधन संशोधन होते हैं, उनके पीछे राष्ट्र हित नहीं, दल का हित, पार्टी का हित। कैसे हम पुनः सरकार में आ जाएँ, कौन से काम करें, हो सकता है उसमें राष्ट्र का भी हित हो जाए, ये अलग बात है। किंतु वोट बैंक की राजनीति ही वह अभिकेंद्र बल है, वह धुरी है जो नियंत्रित करती है कुर्सी को। तेज घूमती पृथ्वी जैसी कविताएँ हैं और पृथ्वी की कक्षा के बाहर जैसी पर्यावरण से संबंधित कविताएँ जो हमारा पर्यावरण नष्ट हो रहा है और लगता है कि गंगा फिर से जाकर शिव की जटाओं में समा जाएगी। तो इन, इस वेदना को पृथ्वी की कक्षा के बाहर शीर्षक कविता में मैंने व्यक्त करने का प्रयास किया है। और रात की रोशनाई से रोशनी लिखो या ई गवर्नेंस जैसी कविताएँ हैं जो संस्कृत के सीमांत से अधिक कहीं राजनीतिक मानबिंदुओं पर लिखी गई हैं और जो बिंदुपथ है कविता का वो वहाँ तक पहुँचता है, जो कहीं न कहीं हमारे राष्ट्र नायक से प्रश्न करता है कि ई गवर्नेंस यानी ज्योति कथा के धुएँ, बहुत सारी विसंगतियाँ हैं और विडंबनाएँ हैं जिनको अलक्षित करती है राजसत्ता, जानबूझ करके नजरअंदाज करती है। एक दो मुख्य बातों की मैं चर्चा अवश्य करना चाहूँगा जिससे लोग बचते हैं। आज आरक्षण पर कोई बात नहीं करना चाहता, क्योंकि जो लोग सुविधा ले रहे हैं वह सुविधाएँ छोड़ना नहीं चाहते। कम से कम अपने गरीब भाइयों के लिए छोड़ देते, उन दलितों के लिए छोड़ देते जो वास्तव में हकदार हैं। क्रीमी लेयर के लोग बाहर हो जाते उससे, लेकिन नहीं, इस पर कोई चर्चा करने को तैयार नहीं, क्योंकि वोट बैंक खिसक जाएगा। हो गया। कितना संरक्षण दें, आरक्षण नहीं। मोदी जी आरक्षण से प्रधानमंत्री की कुर्सी तक नहीं पहुँचे थे। जो प्रतिभाएँ हैं, जो मेधा है, वो अपना रास्ता बना लेती है। लेकिन जब प्रतिभाओं को आप रोकेंगे तो देश कमजोर होगा, विकलांग होगा। स्किल डेवलपमेंट की बात सिर्फ जुमलेबाजी बनकर के रह जाएगी। तो इस कविता में कहीं न कहीं जो यह पीड़ा है, सूर्यपुत्र बनाम सूत पुत्र बनाम सूर्यपुत्र का जो द्वंद्व है, वो रेखांकित हुआ है। और एक नए मूल्य विमर्श का स्थापत्य रचने की कोशिश पूरी मानवीय संवेदना के साथ हुई है कि एक नया समाजशास्त्र गढ़ा जाए। और विश्व शांति के मिथक से होते हुए क्रमशः आरण्यक और तमाम सारी कविताओं से होते हुए मैं पहुँचता हूँ, आम भी बौरा गए। उसकी दो चार पंक्तियाँ आपके सामने उद्धृत करना चाहूँगा। फाल्गुनी हवाओं के मदिर गंधदान, गंध की ऋचा बाँचे खेत खलिहान। काले नीले गुलाब लहराते हाथ चूम रही भ्रमर वृत्ति कुडमल का मात, किसले जो दैता के कर्ण फूल हो गए, मृगनयनी आँखों में गंधर्व खो गए, वसुधा के यौवन का आंगिक उभार देख, मुर्दा भी डोल उठा मंत्र लब्ध काम लेख। विश्वव्यापी वेदना का नशा सब पर चढ़ गया, या थर्मामीटर का ही बुखार बढ़ गया। विश्वव्यापी वेदना का नशा सब पर चढ़ गया, या थर्मामीटर का ही बुखार बढ़ गया। आदमी की कौन कहे, आम भी बौरा गए। आदमी की कौन कहे, आम भी बौरा गए। होली में रंगों से पेड़ भी नहा गए। यह कविता कम से कम 25 साल पहले लिखी थी, जो आस्था अभिशेष है। इक्कीस बाईस तेईस साल पहले जो संकलन प्रकाशित हुआ था उसमें वो संकलित है। इस प्रकार से कविता की व्याप्ति, नोटबंदी पर गुलाबी नोट, नोटबंदी के खिलाफ भी एक लंबी कविता हमने लिखी थी और अग्निसूक्त लिखा था। तो यह गुलाबी नोट है या काला नोट है, अब यह तो आप तय करेंगे। कोरोना काल पर बहुत सारी कविताएँ लिखी गई, मैंने भी दस बारह कविताएँ लिखी थी, जिसमें कालांकित, विषकन्या, दूसरा विस्थापन जैसी कविताएँ महत्वपूर्ण बन पड़ी हैं। और मैं एक आध उदाहरण देकर के अपनी बात को उपसंग्रहित करने का प्रयास करूँगा। उसी संदर्भ में वैश्वीकरण की चमकती टर्मिनोलॉजी में घुस गया है एक वायरस, बनाता हुआ विश्व मानवता को बीमार, जीवन और जगत को देखने की दृष्टि बदल गई है। तो ऐसा लगता है कि जैसे एक विराट कच्छपावतार हो गया है और हर चीज अपने आयतन में समाहित हो गई है, कालचक्र ठहर गया है, जैसे शिव समाधिस्थ हो गए हों।
तो इस पर, इसको लक्षित करते हुए, एक गुप्त उष्मा को लक्षित करते हुए उस इतिहास के ठहराव में और पहिए के विकास में इतिहास की गतिशीलता को लक्षित करते हुए एक कविता हमने लिखी है, कालांकित। और ऐसा लगा था कि वंचितों की <clears throat> संहार को सृजन का अधिभार देने जा रहा हूँ। वंचितों की भूख यात्राओं को स्थगित नहीं कर सकते, पर पृथ्वी को भूख का कोई हिरण्याक्ष समुद्र में डुबो दे, इसे कोई बाराह बर्दाश्त नहीं कर सकता। और सच तो यह है कि अब परमाणु युद्ध करने की ज़रूरत नहीं है, हाइड्रोजन बम या मिसाइलें दागने की ज़रूरत नहीं है, अब तो वायरस युद्ध शुरू हो गया, जिसको चीन ने पूरे विश्व पर थोप दिया। लेकिन इस पहलू पर हमारे प्रगतिशील रचनाकार बात नहीं करना चाहते। मेड इन चाइना सामानों को लेकर हमारी सरकार पीछे हटने को ज़्यादा तैयार नहीं है। उसी प्रकार मेड इन चाइना लेखक भी हैं हमारे यहाँ, जो चीन की इन विसंगतियों पर उंगली नहीं रखना चाहते। चीन की विसंगतियों पर मैंने दो कविताएँ लिखी हैं जो छंदोबद्ध हैं, धारा प्रवाह और सर्जिकल स्ट्राइक पर भी दो कविताएँ हैं। मंगल मुहूर्त में महावीर नभ में गरजे द्वादश मिराज, मानव बम पर हर हर बम बम के बरस रहे नाराज़ आज। जयनादों के इस तुमुल कलह कोलाहल में नर्तन करती, तू देख त्वरा इस अग्नि पुष्प वर्षा से जुड़ा गई धरती। इस प्रकार यह कविता <clears throat> आगे बढ़ती है और भारत से आग्रह करती है, जो शिव की तरह समाधिस्थ है, कि कश्मीर हमारा हिस्सा है, यह मंत्र जाप क्यों करते हो? नरमुंडों की माला पहने फिर भी समाधि में रहते हो। हे रुद्र, अक्ष की जगह पहन लो अणुबम की मोटी माला। तुम नभ पर पृथ्वी सूक्त लिखो आग्नेय प्रभा मंडल वाला। डमरू के नव निनाद से अब नूतन व्याकरण रचा जाए, सोने की लंका बनने से हे स्वर्ण विहंग बचा जाए। और अंत में दूसरा विस्थापन की दो तीन पंक्तियों को उद्धृत कर अपनी बात मैं समाप्त करूँगा। एक भाषा का नया विन्यास। मजदूरों का एक विस्थापन तो हुआ, अपने घर से पलायन हुआ रोजी रोटी के चक्कर में, और दूसरा विस्थापन हुआ दिल्ली, बॉम्बे आदि शहरों से फिर अपने गाँव की तरफ़ वो लौटते हैं।
इस कविता के साथ मैं अपनी बात समाप्त कर दूँगा। रोटियों को गौर से देखो तो उसमें पूरा ग्लोब नज़र आएगा, बल्कि रोटियों के मुँह में संपूर्ण ब्रह्मांड संलक्ष्य है। कृष्ण की मिथकीय चेतना इसमें सम्मिलित है। धरती के चंद्रयुग के निर्व्यास विस्तार को मापते वामन के विराट पाँव, छाले भरे काले पदचिन्ह रेखांकित करते हैं शाइनिंग इंडिया की, शाइनिंग इंडिया को कि सचमुच अच्छे दिन आ गए हैं स्वदेशी आंदोलन के, स्वदेश लौट आने के, जड़ों से जुड़ने का स्वर्ण युग आवाहन करता है भारत के शिल्पियों का। जनसंख्या नियंत्रण के नाखून निकल आए हैं कि वे सड़क छाप भी नहीं रह सकते देर तक कि मोटरों की आवाज़ कुचल देगी उनकी चीख को। हमने धो दिया है हाथ अनेक जिंदगियों से, शहरी साबुन के चिकने झाग से सहवर्तिता तो कब की धुल गई थी। मृत्यु के विवर्ण चेहरे पर लिखा है त्रासदी का अकल्पित आख्यान। हर चीज विपर्यस्त हो रही है अपने मूल उत्स में, हर चीज विपर्यस्त हो रही है अपने मूल उत्स में, जहाँ मर्मस मर्मस्पर्शी शब्द भी अछूत हो गया है, जहाँ मर्मस्पर्शी शब्द भी अछूत हो गया है और हाथों के स्वेद की ऊष्मा को सोख लिया है कोरोना ने। वंचितों की वेदना कैसे व्यक्त करूँ, या कि पीड़ा भी सैनिटाइज हो गई है। मिल मालिकों और मकान मालिकों की क्रूरता न्यू इंडिया का उप उत्पाद है, इसलिए वे लौट रहे हैं अपने विपन्न भारत में। गरीबी ने गोद ले लिया है इन अनाथों को। ये वे प्रजा हैं जिनका कोई राजा नहीं, वह बारात जिसमें कोई बाजा नहीं, यह साइकिल नहीं नियति चक्र है, काल की भाव है तनिक वक्र है। ये लाठियों से नहीं रोटियों से पीटे जा रहे हैं, व्यवस्था में केवल घसीटे जा रहे हैं। ये सोशल डिस्टेंसिंग की सजीव परिभाषा है, स्वेद लिपि की अंतिम अभिलाषा है। वो धूमिल धूमिल नहीं हुआ है संसद का रक्त चरित्र, देवदूतों की भाषा है अब भी पवित्र। मुकुट की रोटियाँ रोटियों के मुकुट के लहू से गुंथी हैं, मुकुट की रोटियाँ रोटियों के मुकुट के लहू से गुंथी हैं। धन्यवाद।